केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को जान से मारने की धमकी देने के मामले में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी पीएफआई के बाद अब लश्कर तैयबा की भी एंट्री हो चुकी है। कर्नाटक में लश्कर तैयबा के लिए काम करने वाला बशीरुद्दीन नूर अहमद उर्फ अफसर पाशा इसके पीछे का असली मास्टरमाइंड है, जिसे पुलिस बेलगांव जेल से गिरफ्तार कर nagpur ले आई है। दरअसल गडकरी को धमकी देने के मामले में जयेश कांता उर्फ पुजारी उर्फ शाकिर की गिरफ्तारी हो चुकी थी। उससे पूछताछ करने पर पाशा का नाम सामने आया।
कर्नाटक में लश्कर तैयबा के लिए काम करने वाला बशीरुद्दीन नूर अहमद उर्फ अफसर पाशा इसके पीछे का असली मास्टरमाइंड है। उस पर ढाका और बेंगलुरु बम ब्लास्ट समेत जम्मू कश्मीर में लश्कर तैयबा के लिए आतंकवादियों की भर्ती करने का भी आरोप है। गडकरी को धमकी देने के मामले में जयेश कांता उर्फ पुजारी उर्फ शाकिर की गिरफ्तारी हो चुकी है। उससे पूछताछ करने पर पाशा का नाम सामने आया था। इसी बीच एनआईए ने पाशा के खिलाफ मुंबई में यूपीए एक्ट के तहत दो अलग-अलग मामले दर्ज कर कोर्ट में जांच में अधिकार मांगे हैं। पहले ही एनआईए ने मामले की जांच करने के लिए कोर्ट से अनुमति मांगी थी, लेकिन बाद में मामला ठंडे बस्ते में चला गया। nagpur पुलिस ने कांता सहित अन्य आरोपियों के खिलाफ आरोप पत्र दायर करने के लिए कोर्ट से समय लिया है। एनआईए ने गुरुवार को केंद्रीय गृह मंत्रालय में पाशा के खिलाफ यूपीए के दो मामले दर्ज करने की अनुमति ली। nagpur सत्र न्यायालय में यूपीए की विशेष अदालत में प्रकरण से जुड़े सभी दस्तावेज और आरोपी को कस्टडी में देने की अनुमति मांगी गई है। न्यायालय ने इस पर nagpur पुलिस का जवाब मांगा है। पुलिस ने कोई भी आपत्ति न होने का जवाब दायर किया। अब उसकी कस्टडी एनआईए को सौंपने पर सोमवार को निर्णय हो सकता है।
विलास डोंगरे आणि मंगेश मोहन यांनी आज हजर केलेला आरोपी अफसर पाशा बशीरुद्दीन नूर अहमद याच्यावर असे आरोप होते की यांनी, अ, जयेश पुजारी याला मदत केलेली आहे आणि जयेश पुजारीनी हजारो करोडो रुपये खंडणी हे गडकरी साहेबांना मागितली होती. त्यामुळे पाशावर, अ, संशय आल्यामुळे याला आज हजर केलेला आहे. संशय याच्यामुळे आला की बेळगावच्या जेलमध्ये असताना जयेश पुजारीला अफसर पाशा यांनी मदत केलेली आहे असा त्याच्यावर आरोप आहे. म्हणून माननीय न्यायालयासमोर त्यांना आज हजर करण्यात आलं आणि सदरचा ब-, गुन्हा निष्पन्न झाल्याचं त्यांनी सांगितलेलं आहे आणि तेवीस सात दोन हजार तेवीसपर्यंत त्यांचा पी सी आर मागण्यात आला. आम्ही आर्ग्युमेंट करून त्याला एकोणवीसपर्यंत कन्वर्ट केलेला आहे. म्हणून आता आरोपी अफसर पाशा बशीरुद्दीन नूर अहमद याला एकोणवीस सात दोन हजार तेवीसला पुन्हा या न्यायालयात हजर करतील. धन्यवाद.
आपको बता दें कि बशीरुद्दीन नूर अहमद का आपराधिक नाम अफसर पाशा है। वो कर्नाटक के चिक्काबल्लापुरा का रहने वाला है। अफसर पाशा कर्नाटक में पीएफआई के साथ मिलकर लश्कर तैयबा का काम संभाल रहा था। उस पर साल 2023 में ढाका बम ब्लास्ट, 2005 में बेंगलुरु बम ब्लास्ट समेत जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों के लिए काम करने का आरोप है। पाशा साल 2006 से गिरफ्तार है और साल 2014 से बेलगावी जेल में बंद है।
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।